Hello everyone, this is Anita and welcome to my another video. हमने जीके के 21 क्वेश्चंस कर लिए थे और आज हम क्वेश्चन नंबर 22 से स्टार्ट करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, झामर कोटड़ा राजस्थान में किस खनिज हेतु प्रसिद्ध है? तो सबसे पहले तो जो झामर कोटड़ा है वो हमारा है उदयपुर में और ये रॉक फॉस्फेट के लिए फेमस है, जो कि सेडिमेंट्री रॉक्स के अंदर पाया जाता है और उसके अंदर फॉस्फेट की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में होती है, वहीं से फॉस्फेट प्राप्त किया जाता है। तो झामर कोटड़ा है उदयपुर में और ये रॉक फॉस्फेट के लिए फेमस है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री, भीलों का सवा माह चलने वाला नृत्य है। तो भीलों का सवा माह चलने वाला नृत्य है गीदड़, गवरी, वालर और गेर। तो इसके अंदर आपको इन दोनों में तो कोई ऑप्शंस मतलब आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आप कंफ्यूज होंगे गवरी और गेर में। जो गवरी नृत्य है ये चालीस दिन इसमें इसने लिखा और फिर काट दिया। फर्स्ट जो माइंड में आता है वही सही होता है, तो इसका आंसर होगा बी गवरी, क्योंकि जो गवरी नृत्य है ये भस्मासुर की जो कथा है उस पर आधारित होता है, जिसमें शिव भगवान जी मेनका बन के उसका वध करते हैं और ये चालीस दिन तक चलता है ये नृत्य और ये भील जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो इसका आंसर हो गया बी गवरी। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर, कौन सा बेसिन थार मरुस्थल में स्थित है? A Godawan basin, B Kanthal basin, C Chambal basin and D Banas basin. तो थार मरुस्थल के अंदर स्थित है हमारा गोडावन बेसिन। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला A Dungarpur, B Dausa, C Dholpur और डी बांसवाड़ा। तो सबसे छोटा जिला जो कोने पे है वो है धौलपुर और इसका क्षेत्रफल है three zero three four kilometre square. ठीक है, तो इसका जो है तीन सौ तीन हज़ार चौंतीस किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारे राजस्थान का सबसे छोटा जिला है। प्रश्न नंबर है ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स प्रश्न नंबर है, मीरा ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर बिताया था? A Merta, B Vrindavan, C Dwarka और डी अहमदाबाद। तो इसका आंसर होगा सी द्वारका। द्वारका में श्री कृष्ण की भक्ति करते हुए उन्हीं की मूर्ति के अंदर मीरा जी जो थे समा गए थे, तो इसका आंसर होगा सी द्वारका।
प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात किस रियासत की तोपों की सलामी कम कर दी गई थी? तो आ, किस रियासत की तोपों की सलामी कम कर दी गई थी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो कोटा है वहाँ की जो तोपों की सलामी है वो कम कर दी गई थी। पहले उनके पास सत्रह तोपें थी, फिर उनको तेरह तोपें दी गई, क्योंकि बर्टन की रक्षा को जो है हानि पहुंचाई थी, इसलिए यहाँ पर तोपों की सलामी को कम कर दिया गया था। प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट, बीसलपुर बांध किस नदी पर स्थित है? A Bedach, B Chambal, C Kothari और डी बनास। तो बीसलपुर बांध जो है बनास नदी पर स्थित है, इसका आंसर हो जाएगा डी। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन, छप्पन का मैदान स्थित है ए बाड़मेर में, बी भरतपुर, सी बांसवाड़ा और डी उदयपुर। तो इसका आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा। छप्पन का मैदान है नीचे डूंगरपुर बांसवाड़ा, तो इसका आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा। प्रश्न नंबर तीस, सांपों के देवता के रूप में कौन पूजा जाता है? तो हड़बूजी नहीं है, धन्ना जी नहीं है और ये यहाँ पर पाबूजी दे रखा है। तो सांपों के देवता के रूप में पूजे जाते हैं वीर तेजाजी। इसका आंसर हो जाएगा ए तेजाजी। प्रश्न नंबर इकतीस है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार थे A Nagarchandra, B Chandrabardai, C Mohammad Jaisi और डी जयानक। तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्र बरदाई, जो कि पृथ्वीराज रासो के रचनाकार थे। तो आज हमने इकतीस तक क्वेश्चन किए, यानी टेन क्वेश्चंस और जीके के क्वेश्चंस देखने के लिए अगर आपको ये पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.